आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hi friends, इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है when water is electrolysed volume of hydrogen and oxygen are evolved in the ratio what. तो hydrogen एंड oxygen के इवॉल्व होने का रेशियो हमें चाहिए इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम, ठीक है। तो ये सिंपल क्वेश्चन है। अगर H2O का हाइड्रोलिसिस होता है तो यहाँ से क्या फॉर्म होगा? यहाँ से फॉर्म होगा H2O plus half O2, right. तो हमने एक मोल H2O का हाइड्रोलिसिस किया, हमें एक मोल H2 मिला और हाफ मोल O2 मिला, राइट। एंड हमें पता है कि वॉल्यूम ऑक्यूपाइड जो होता है, वॉल्यूम ऑक्यूपाइड जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके साथ? मोल्स के साथ, है ना। सो, अगर हमारे पास N1 moles हैं वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा V1 volume के साथ, और अगर हमारे पास N2 moles है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा V2 के साथ। तो अगर हमारे पास हम N1 by N2 करते हैं तो वो क्या हो जाएगा V1 by V2, right. वो एक और हमारा प्रोपोर्शनलिटी साइन हट जाएगा। सो N1 क्या है 1 और ये क्या है हाफ, राइट। N2 क्या है हाफ, इक्वल्स टू हो गया V1 by V2। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि V1 by V2 equals to होता है 1 बाई हाफ, और ऊपर और नीचे हम लोग अगर 2 से मल्टीप्लाई करें तो हमें क्या मिलेगा 2 बाई 1, राइट। देयरफॉर जो वॉल्यूम का रेशियो होगा वो क्या आएगा टू इज टू वन, ठीक है। तो हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा ऑप्शन 4, टू इज टू वन, ठीक है। ये होगा हमारा आंसर।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।